मूलर कंड़क्टिविटी और इसे प्रीविएस मैंने कल आप लोगों को वीडियो के अंदर बताया था कि बही कंड़क्टेंस, कंड़क्टर और कंड़क्टिविटी है वो क्या होती है वो सारा हमने कल डिसकस कर लिया था उसके बाद में हम पढ़ रहे हैं यहां पर मोलर कंड़क्टिविटी तो डिफाइन मैंने यहां पर लिखा हुआ है तो इतनी बड़ी डिफाइन देकर आपको ड़ने के जुरूत नहीं है इसको पहले हम आसान जो शब्दों में पहले समझ लेते हैं कि मोलर उससे जो आयन्स प्रड्यूस हो रहे हैं और वहां पर क्या कंड़क्टिविटी दे रहे हैं हमको क्या कंड़क्टेंस है वो दे रहे हैं तो वहां पर क्या कलाएगा मोलर कंड़क्टिविटी कलाएगा उसमें एक कंडिक्शन और हमको जोड़ देनी है कि जो तो यहां पर अब इनके बीच की जो डिस्टंच जब हमने 1 cm कर लिया यहां पर जो एलेक्टरोलाइट हमने कर रखा है उसको हमने कितना ले लिया? वन मोल ले लिया तो उस कंडिशन के अंदर वहां पर जो कंडुक्टेंस हमको मिल रही है वो वहां पर क्या कहलाएगी? तो दो कंडिशन आपको ध्यान में रखनी है बस आपको ध्यान में रखना है कि 1 mol electrolyte हमको लेना है और साथ यह साथ जो लेक्ट्रोड की जो बीच की डिस्टेंस है वो हमें unit length है वो लेना है मतलब वहां पर 1 cm जैसे हमने रख लिया वाँ पर तो उस condition के अंदर जो भी हमको वह देल रही है हमको तो उसको हम क्या कहेंगे वहां पर molar conductivity ही कहेंगे अब इसके define हम देख लेते हैं यहां पर तो यहां पर define यह है molar conductivity of a solution at a given concentration is the conductance of the volume V मतलब जो solution हमने लिया है electrolyte का तो उसको volume कितना है वहां पर V है containing 1 mol of electrolyte यह सबसे ज्यादा important है कि हमें जो electrolyte लेना है वो कितना है वहां पर 1 mol electrolyte है kept between two electrodes with area cross section area a मतलब cross section area कुछ भी हो सकता है a हमने लिखा है तो मतलब cross section area के उपर हमें वहां पर ज्यादा ध्यान नी देना है बस यहां पर यह ध्यान रखना है distance of unit length तो जो electrode के बीच की जो distance है वो तो हमें unit length ही रखनी है वहां पर और area है वो change हो सकता है वहां पर जो cross section area है वो चेंज हो सकता है बट वहां पर unit length आपको रखनी है और 1 mol of electrolyte लेना है तो उस condition के अंदर जो भी आपको value मिल रही है conductance की तो वो कहलाईगी वहां पर molar conductivity अब यहां पर इसका जो formula क्या होगा वो भी हम देख लेते हैं और किस से denote करते हैं वो भी हम देख लेते हैं तो यहां पर इसको जो symbol के अगर हम बात करें तो यहां पर इसको हम denote करेंगे by lambda lambda Greek जो language हो उसका word है तो lambda M इसको है वो लिखा जाएगा तो यहां पर conductivity को show कर रहा है और molar के लिए हमने क्या लगा दिए वहां पर M है वो लगा दिए तो यह बनिया molar conductivity अब यहां पर इसका formula अगर हम देखें तो lambda M है उसके लिए जो formula है वो यहां पर दे रखा है कपा जैसे यहां पर into A upon L ठीक है अब यहां पर थोड़ी देर जैसे पहले हमने कहा था कि भई L है वो तो हमने क्या लेना है 1 है वो लेना है जैसे 1 cm हमने रख दिया इसको तो उस condition के अंदर volume है वो किसके बराबर हो जाएगा तो volume थोड़ा सा मैं बता देती हूं आपको कि volume किसके equal होता है A into L के बराबर होता है उस condition में जब L है वहाँ पर 1 cm अगर हमने पुट कर दिया तो वहाँ पर V किसके बराबर हो जाएगा A के equal हो जाएगा उस condition में जब हमने L है वो unit length रखा है तब वहाँ पर V किसके equal हो जाएगा किसमें बदल जाएगा क्पप इंसacia कि मिल जाएगा गर खूल जो electrolytic solution है उसका जो volume है वो कितना ले रहे है वी है हम ले रहे है formula वो ही हमने लगया electrodes का जो cross section area upon हमने क्या किया L unit length है वो जो रखा था तो वो हमने formula यहाँ पर लगया तो अब यहाँ पर यह formula जब हमने apply किया तो इसकी जगे हमने क्या put कर दिया एक जगे V लेकर आगया क्यों कि यहाँ पर L क्या है 1 cm है volume का formula हमें पता है A into L होता है तो यहाँ पर 1 put क्या तो V किसके equal हो गया? A के equal हो गया तो यहाँ पर इस A की जगे हमने क्या put कर दिया? वहाँ पर V हो put कर दिया तो हमें formula मिल गया lambda M equals to kind to V है वो हमको मिल गया अब V तो क्या है यह आपर volume है और यहां से एक point important है जो बन सकता है और exam में पूछा जाता है वो यह है कि what is the effect of dilution on lambda M बहुत important question है जिसे कल मैंने आपको specific conductance और we can say conductivity पर effect बताया था आज हम यहां पर effect के उपर देखेंगे lambda M के उपर देखेंगे और इसी formula से ही आपको easy तरीके से समझ में आपाएगा तो यहां पर अगर question आता है कि what is the effect of dilution on lambda M तो वहां पर आपको बताना है on dilution on dilution lambda M क्या होगा यहां पर क्योंकि volume dilution पर क्या होगा volume है वह increase होगा अगर जिसे वहां पर हम जो water है solvent है वो add करते जा रहे करते जा रहे तो volume क्या होगा दीरे दीरे बढ़ता जाएगा तो उस condition में क्या होगा कि lambda M वहां पर क्या होगा सीथा सा relation है lambda M और V के अंदर तो आप formula लिखोगे और फिर एक line लिख सकते हो यहां पर क्योंकि lambda M increase हो रहा है क्योंकि वहां पर volume increase हो रहा है दौनों एक दूसरे के directly proportional है वहां पर इस वज़े से अगर आप V बढ़ाओगे volume बढ़ाओगे तो वहां पर lambda M क्या हो जाएगा increase हो हो जाएगा dilution के ऊपर तो एक simple सा question जो बहुत बार पूछा गया है काफी बार होता है कि दौनों question को merge करके पूछ लेते हैं specific conductance और molar conductivity के ऊपर dilution का effect बताओ तो दौनों का मैंने बता दिया है पर प्रिवेस वीडियो में specific conductance का हमने discuss किया था और यहां पर आज हमने molar conductivity का है वो discuss कर लिया है दौनों important question है तो वहां पर आपको इनको तो विल्कुल skip नहीं करना है आप question लिखकर इसका answer है वो लिखोगे अपनी copy के अंदर उसके बाद म हम यहां पर ले लेते हैं यहां पर इसको इस formula के अलावा जैसे अगर volume ने लेकर हम concentration की form ने इसको represent करना चाहे molar conductivity को तो वह हम किस तरीके से कर सकते तो एक relation हमेशा ध्यान रखना है कि volume और concentration दौनों एक दूसरे की inverse volume और concentration एक दूसरे की inverse हैं कैसे हैं अगर आप वहां पर volume ब हम लेते हैं हमने ग्लास पानी लिया उसके दर हमने दो चमच है वह अपने sugar या salt है वह एड कर दिया तो अभी जब आप उसको टेस्ट करके देखोगे तो आपको जो sweetness या जो अगर आपने salt अगर एड किया है तो आपको वैसा है salty taste है वह आपको फील होगा फिर जैसे जैसे अपने पानी की amount है वह बढ़ाते जाओगे आपने फी ग्लास के अंदर एक लास पानी और एड कर दिया या दो ग्लास पानी और एड कर दिया तो वहाँ पर अब क्या होगा कि जो sweetness या जो हमें पहले feel हो रही थी वहाँ पर या saltiness हमको जो feel हो रही थी तो वह दीरे दीरे क् क्या हो जाएगा कम हो जाएगा और weekend से उसकी concentration वह क्या हो जाएगी कम हो जाएगी क्योंकि वहाँ पर अब हमने क्या कर दिया dilution बढ़ा दिया तो उस condition के अंदर जो sugar या उसके respect में जो salt की concentration है वह क्या हो गई बहुत कम हो गई इस वज़े से हमको टेस्ट हो नहीं आएगा तो हमेशे आपको धियान रखना है कि volume और concentration है वो एक बुसर कि क्या होंगे opposite है वो होंगे तो अब पहली वाले formula को अगर मुझे concentration की form में लिखना है तो मैं क्या लिखूंगी कपा अपॉन C लिखूंगी यहाँ ठीक है अब concentration को किस तरह किसी रिप्रेसेंट करते है मोल पर लिटर की form के अंदर हम लेते हैं यहाँ पर तो अब हमें यहाँ पर जैसे क्योंकि कल हम लोगों ने इसकी unit है वो पड़ी थी कपा की तो हम लोगोंने क्या पड़ा था वो cm में लिया था तो यहाँ पर अगर मैं चाहूं इसको कि यह भी मेरे पास में cm में आना चाहिए तो अब यहाँ पर अब यह formula किस तरीके से represent हो जाएगा lambda m equals to kappa क्योंकि हम लेटर को किसमें convert करना चाहरे है cm3 के अंदर convert करना चाहरे है तो यह हो जाएगा 1000 और नीचे क्या आजाएगा c आजाएगा तो यह हमारा final जो formula है वो हो जाएगा जो हम लोग numerical purpose से काम में है वो लेते ह तो formula यहाँ पर बन गया kappa into 1000 upon c यह formula हमको यहाँ पर मिल जाएगा अब इसकी unit भी देख लेते हैं हम लोग अब unit अगर हम देखेंगे तो कल हम लोगोंने पढ़ा था कि जो kappa है उसके लिए जो unit होती है वो कितनी होगी वहाँ पर Simon cm inverse और यहाँ पर जब मैंने 1000 लिखा है त तो यह किसको represent करेगा यहाँ पर cm3 को represent है वो करेगा अब नीचे क्या रह गया मोल है वो रह गया तो यहाँ पर जिससे ही जो cancel होना है वो हो जाएगा तो यहाँ पर बचेगा Simon cm2 और यह हो जाएगा मोल inverse तो यहाँ पर lambda m की जो unit है वो यह हो जाएगी हमारे पास में और unit के अंदर meter square लिख देंगे और यहाँ पर आजाएगा मोल inverse तो इस तरीके से यहाँ पर हमने unit भी देख ली कि लैमडा m की unit है वो क्या हो सकती है अब लैमडा m को कौन-कौन से factors है वो effective हो कर सकते हैं वो भी हम यहाँ पर देख लेते हैं कि क्या-क्या factors है वो इसको यहाँ प अब इसमें सबसे पहला यहाँ पर आएगा temperature temperature का क्या effect होगा temperature बढ़ाने से क्या होगा कि वहाँ पर free जल्दी से जल्दी जो आयन्स है वो क्या होगी वहाँ पर free है वो हो पाएंगे तो temperature जब भी आप बढ़ाओगे तो यहाँ पर मोलर conductivity भी क्या होगी वहाँ पर increase है वो होगी kinetic energy बढ़ेगी आयन्स है वो free होगी फटा-फट वो move करेंगे तो वहाँ पर जल्दी से जल्दी क्या होगा कि वहाँ पर conductance है वो भी molar conductivity है वो भी क्या होगी increase हो होगी फिर नेक्स्ट आ जाता है यहाँ पर नीचर आउफ एलेक्रोलाइट तो नीचर आउफ एलेक्रोलाइट के अंदर कल मैंने आपको बताया था कि विजो एलेक्रोलाइट से वो दो तैप के होते हैं एक तो वीक और दूसरा क्या हैं इस्ट्रॉंग तो जिनका में क्या होगा कि ions हो इतना fast है वहाँपर dissociate होता ही नहीं पूरा dissociation होता ही नहीं है तो जब पूरा dissociation ही नहीं हो रहा आएंस आपको पूरे नहीं मिल रहे हैं तो वहाँपर जो conductance होगी वह भी आपको पूरी ही है वो नहीं मिलेगी जितनी मिलनी चाहिए थी तो वीक electrolytes के case में तो वहाँ पर जो lambda m है वो कम मिलेगा आपको और वह strong electrolyte है तो वहाँ पर lambda m है वो क्या होगा ज्यादा होगा यह छोटा सा मतलब बहुत simple सा concept है dissociation जिसका ज्यादा है तो molar conductivity उसकी ज्यादा है जिसका dissociation कम होगा तो molar conductivity उसकी क्या हो जाएगी कम हो जाएगी depending upon the dissociation तो यह depend करता है depends on dissociation of electrolyte जितना past dissociation होगा उतना वहाँ पर ज्यादा हमको क्या मिलेगी जो molar conductivity है वो ज्यादा मिलेगी अब थार्ड जो important है यहाँ पर वो है concentration जो फ़र्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर concentration जैसे की थोड़े पहले भी मैंने बताया था आपको कि concentration और we can say dilution अगर वहाँ पर हम क्या करते हैं बढ़ा देते हैं तो उस condition में lambda m है वो हमको ज्यादा मिलता है क्योंकि dilution हम बढ़ा रहे हैं volume बढ़ रहा है तो उसके वज़े से क्या होगा वहाँ पर हम क्या सकते हैं volume बढ़ने से lambda m भी बढ़ेगा तो अगर relation अगर दौनों में निकालना चाहें तो यहाँ पर दौनों में relation क्या होगा inverse होगा lambda m अभी जैसे formula भी लिखा आता हमने तो वहाँ पर हमने क्या लिखा आता lambda m equals to वहाँ पर जो cup upon c लिखा आता तो हम यहाँ पर क्या सकते हैं कि अगर हम lambda यहाँ पर जो c बढ़ाएंगे तो यहाँ पर lambda m क्या हो जाएगा lambda m increases हमें तो जल्दी से जल्दी आयंस को है वो free करना है आयंस के बीच में किसी भी type का जो interaction force है वो नहीं होना चाहिए आयंस वो freely move करने चाहिए जितने ज्यादा freely आयंस move करेंगे उतना वो fast opposite electrode की तरफ जाएंगे यहाँ पर कंडक्टेंस है वो ज्यादा हमको मिलेगा तो यहाँ पर अगर concentration ज्यादा होगी वहाँ पर जो आयंस एक दूसरे से जुड़े रहेंगे जो इनकी बीच में interaction force है वो ज्यादा होगा तो वहाँ पर conductivity यह वो कम मिलेगी और वो ही अगर हमने हमने dilute कर दिया उनकी बीच के interaction force को ही हमने खतम कर दिया वहाँ पर तो आयंस फ्री हो गए independent हो गए वो freely क्या कर सकते है मूव कर सकते तो उस condition में lambda m क्या हो जाता है बढ़ जाता है अब यहाँ पर यह scientist थे जो डिबाई हकल ओंसा जड़ जो पूरा मतलब उन्होंने अपना जो दिया था strong electrolyte के respect में उन्होंने क्या किया था उसको भी हम देख देते हैं उन्होंने एक यहाँ पर graph पे वो plot किया थ यहाँ पर lambda m और वहाँ पर concentration के नीच में तो उन्होंने पाया वहाँ पर कि जैसे वहाँ पर concentration है वो कम होती रहती है तो वहाँ पर lambda m है वो क्या होता है वहाँ पर increase है वो होता है तो graph उन्होंने plot किया था lambda m और root c के बीच में यहाँ पर उन्होंने graph लट के lambda m और root c के बीच में और उन्होंने जैसे देखा strong electrolyte जैसे kcl के लिवा हाँ पर देखा तो वहाँ पर क्या है कि पीचे की तरफ जा रहे है तो वहाँ पर concentration क्या हो रही कम हो रहे है तो ऊसी राधर में वहाँ पर lambda m क्या हो रहा है वहाँ पर बढ़ रहा है यह तो हो गया origin point तो यहाँ पर इसकी respect में ये क्या हो रहा है वापर कम है वो होता जा रहा है पर यही सेम चीज है उन्होंने देखा कोई वीक इलेक्रोलाइट लिया तो उन्हें ग्राफ है वो कुछ इस तरीके से मिला तो यहां पर ग्राफ है वो कुछ इस तरीके से मिला इस तरीके से हमको ग्राफ है वो नहीं मिला फिर उन्होंने पाय कि अगर जिसे यह जो लाइम मिल रही है अगर उसको पीछे की तरफ एक्स्ट्र पॉलेट करें तो एक पॉइंट ऐसा आएगा जिसके उपर कांसंट्रेशन क्या हो जाएगी जीरो हो जाएगी कांसंट्रेशन वहाँ पर जीरो हो गई तो उस कंडिशन के अंदर जो लेम्डा नॉट जो हाइस्ट पॉइंट है उसको उन्होंने वहाँ पर नाम दे दिया door limiting मुलर si लेम्ड़ कुंड़ कीडिया उससको नाम क्या दिया this लिमिटिंग के दिमाग पे आ रहा था कि बहु चलो स्ट्रॉंग एक्टॉलाइट के लिए तो हमने यह पॉइंट है वह फाइंड आउट कर लिया जो जिस पे हमें हाइस मोलर कंडुक्टिविटी मिल रही है जो हम कह सकते कंसेंट्रेशन अप्रॉक से जीरो पहुंच रही है पट ऐसा वी वहां पर या करना है वह करना है कि किस तरह के से लेमडा एम नॉट इसके लिए भी फाइंड किया जाए वीक लेक्टॉलाइट के लिए तो फिर बाद में जो कॉल्राउश करके एक जो साइंटिस्त थे वह आये और उन्होंने फिर वहां पर अपना एक लॉग दिया जिससे वहां पर हम वीक लेक्टोलाइट की इन डरेक्ट मेटड से वहां पर लेमडा एम नॉट है वो फाइंड कर सकते हैं तो लेमडा एम नॉट होता क्या है पहले उसको हम लिख लेते हैं lambda m0 the molar conductivity at infinite dilution at infinite dilution or at a prox zero concentration is known as lambda m0 जिसको हम कहेंगे limiting molar conductivity symbol हमें पता ही है lambda m0 हो गया यहाँ पर किस तरीके से यह हमने देखा कि वे strong electrolyte के लिए यह मिल रहा था और weak electrolyte के लिए हमें lambda m0 नहीं मिल पा रहा है तो पहले तो हमें यह समझना है कोई lambda m0 है क्या अगर आपके दिमाग में आ रहा हो कि इन्फानाय dilution कैसे possible है तो बिल्कुल possible है इन्फानाय dilution का मतलब है कि concentration एप्रॉक्स जीरो पहुंचने से मतलब है कि अभी जैसे थोड़े दर पहले मैं आपको इग्जाम्पल दिया था भी वन ग्लास अपने वाटर लिया उसमें दो चमझ हम नहीं वहाँ पर क्या डाल दिया वहाँ अगर अगर हम उसको अच्छे से मिक्स कर दें तो हमें वहाँ पर बिल्कुल भी पताने चलेगा कि उसके अंदर हमने शुगर है वह एड करी है क्योंकि पानी का एमउंट है वह बहुत ज्यादा हो गया तो उसकी रिस्पेक्ट में थिसके नदर Concentration Approx 0 है वो पहुत जाती है, क्योंकि solvent का Concentration का हो गया वहाँ ज़्यादा हो गया, solvent का Amount है वो ज्यादा हो गया, और भी कैसे Dilution है वो बहुत ज्यादा हो चुका है, तो यह बताया किसमें था सबसे पहले डिबाई हकल ओंसा जड़ने यह graph पे वो plot किया था और जो उन्होंने equation वहाँ पर दी थी उन्होंने जब यह बताया था कि भी lambda m, lambda m0 के बारे में तो उन्होंने यह equation दिया था lambda m equals to lambda m0 minus a root c यह वहाँ पर उन्होंने equation दिया था उसके according जब उन्होंने graph है वो plot किया lambda m और root c के लिए तो यहाँ पर आप देख सकते हों कि जो slope है वो क्या आ रहे है वहाँ पर negative है वो आ रहा है तो यह तो होगे हमारा slope और वो ही equation हम क्या लिखते है y equals to mx plus c इसके according हम क्या करते हैं यहाँ पर जो graph है वो plot करते हैं तो यहाँ पर slope हमको कैसा मिल रहा है वो negative है वो मिल रहा है x हमारा क्या हो गया root c है वो हो गया intercept हमारा क्या हो जाएगा lambda m not है वो हो जाएगा तो यह उन्होंने दिबाई हकल ऑंसाजर ने जो दिया था equation वैसे ncati में नाम नहीं दे रहा है बट फिर भी हमें पता होना चाहिए कि जो डिबाई हकल ऑंसाजर ने equation दिया था उसके पुर्प के अग्राफ लाउट किया तो हमें strong electrolyte के लिए तो लेम्डा एम नॉट मिलता है बट वीक electrolyte के लिए हमें नहीं मिल पाता है अब हम आ जाते हैं कॉल राउष लाउग के उपर जिन्होंने बताया था अपना लॉग जिसके के according हम वहाँ पर क्या कर सकते हैं लेम्डा एम नॉट वीक electrolyte के लिभी क्या कर सकते हैं अभी यहाँ पर देख लेते हैं हम कॉल राउष लाउग इस लाउग के according this law state that limiting molar conductivity limiting molar conductivity का मतलब molar conductivity at infinite dilution मतलब लेम्डा एम नॉट आफ एलेक्ट्रोलाइट कैन भी रिप्रेजेंटेड एस दे सम आफ इंडिविजल कॉंट्रिविशन आफ एनायन एंड के टायन अब इसको अगर नॉमल मतलब एकदम सरल लगा शब्दों में समझें तो अगर हमने कर दिया है वहाँ पर तो उस कंडिशन में होगा क्या कि जितने भी जो लेक्ट्रोलाइट के वहाँ पर जो हम कह सकते हैं कि वहाँ पर जो भी हमने आ है तो सक्तिकन में वहाँ पर दौनों कोा कॉन्टर्वेशन है वह बहुं होगा वहाँ पर Science कि वह हो चुकि वह और कोई भी इंट्रक्षन पौर्स है वह एक्वाल है वह अपर इंडीवuftल यह डिए का contribution देखना होगा तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे lambda m not equals to v plus lambda m not plus मतलब cation हो गया और v minus lambda m not minus मतलब nion हो गया अब यह v plus और v minus क्या है यहाँ पर तो यह तो होगा number of cation और यह होगा यहाँ पर number of nion फॉर्मुली पर डिपेंड करता है सिंपल एक्जामपल देख रहे तो उसके लिए अग्जामपल है तो उसके लिए हम देखें वहाँ पर तो lambda m not na c l के लिए हमें find करना है तो हम क्या लिखेंगे वहाँ पर lambda m not na plus plus lambda not c l minus अब यहाँ पर क्योंकि na c l जब हम लिखते हैं तो number of cation और number of anions are one दौनों के लिए one one ही है तो हम वहाँ पर कोई आगे कुछ number है वो नहीं लिख रहे हैं वो ही अगर हम यही same चीज अगर वहाँ पर lambda m not अगर हमें ba c l2 के लिए लिखना होता तो उस condition में हम क्या करते हैं वहाँ पर lambda not और यहाँ पर तो हम लिखेंगे ba plus 2 क्योंकि barium तो वहाँ पर one है और उसके पर charge कितना है plus 2 है वो हमने लिख दिया but in case of c l minus c l के नीचे कितना number लिखा हुआ है 2 लिखा हुआ है तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे 2 है वो लिख द और यहाँ पर आजाएगा c l minus इस तरीके से हमें लिखना होगा तो हमने यहाँ पर find कर लिया ba c l2 के लिए इसी तरीके से कोई और भी अगर कोई formula अगर दे रखा है कोई भी अगर दे रखा है तो वहाँ पर उनके जो formula में जो नीचे जो number दे रखा है उनके उपर आपको focus क करना होगा चाहे के time का हो चाहे एनान का हो चाहे दौनों का ही अगर दे रखा होगा तो दौनों के ही number वहाँ पर आगे है वो लिखे जाएंगे तो यह तो हो गया call rush law अब इसकी application क्या है जो हमारे course में है और कैसे हम वहाँ पर इसको use है वो कर सकते तो वह हम देख लेते है यहाँ पर application of call rush law क्योंकि इसमें से क्या है कि question है वो बनता है और important है यह तो वो हम देख लेते हैं यहाँ पर applications तो application में सबसे जो important है वो तो है to find out lambda m0 for weak electrolyte यह सबसे important इसका application हम मान सकते हैं weak electrolyte के लिए हम क्या कर सकते हैं lambda m0 है वो find कर सकते हैं indirect method है पर इस particular law को use करके हम वहाँ तक पहुँच सकते हैं example के तौर weak electrolyte की हम lambda m0 है वो find कैसे कर सकते हैं उसका example हम देख लेते हैं यहाँ पर तो अगर मुझे यहाँ पर lambda m0 find करना है for acetic acid और वहाँ पर given आपको क्या क्या है जैसे यहाँ पर lambda m0 HCl आपको दे रखा है और lambda m0 sodium acetate आपको दे रखा है और lambda m0 NaCl आपको दे रखा है given के अदर है तो उससे हम यहाँ पर कैसे पहुँच सकते हैं तो वो हम यहाँ पर देख लेते हैं तो अगर HCl अगर दे रखा है तो इसका मतलब है जब मैं इसका contribution लिखेंगे तो हमें क्या मिलेगा H++ lambda m0 Cl- मिलेगा किसी तरीके से इसके लिए हमें क्या मिलेगा lambda m0 CS3COO- plus lambda m0 Na plus हमको यहाँ से मिल जाएगा फिर इसके लिए contribution जब आप लिखोगे तो आपको मिलेगा Na plus plus lambda m0 Cl- यह होगे equation 1, यह होगे equation 2, यह होगे equation 3 अब यहाँ पर आपको करना क्या है, simply आपको यह करना है कि जो चीज़े आपको यहाँ पर इसके लिए चाहिए वो उनको add कर दो, जो नहीं चाहिए उसको वहाँ पर minus कर दो तो मुझे यहाँ पर एक तो चाहिए acetate iron, तो acetate iron मुझे यहाँ से मिल रहा है साथ ही साथ मुझे h प्लस भी चाहिए, तो मुझे कहां से मिल रहा है, equation 1 से मिल रहा है और equation 3 में से मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, दौनों ही मेरे काम के नहीं है, तो उसको हम क्या कर देंगे? माइनस है वो कर देंगे, तो हम लिख देंगे यहाँ पर by adding 1 and 2 and then subtracting equation 3 we have, अगर हमने 1 or 2 को add कर दिया, तो हमें क्या मिलेगा महाँ पर, lambda m0, h plus, lambda m0, cl minus, lambda m0, ch3, coo, minus, plus, lambda m0, na, plus फिर हमने minus कर ना है इसको, यह दो हो गया हमारा सारा, फिर हमने minus कर ना है, lambda m0, na plus, फिर minus, lambda m0, ch- तो यह जब आपने किया यहाँ पर, तो यहाँ पर यह plus का और यह minus का cancel out हो गया, यह plus का और यह minus का यह क्या हो गया? cancel out हो गया, तो हमें यहाँ पर क्या मिलेगा, lambda M not H plus plus lambda M not CH3 COO minus, तो यह हमको मिल जाएगा, जो किसके equal होगा, lambda M not CH3 COO H के equal होगा, तो अगर हमको वहाँ पर weak electrolytes, जो sorry, बाकी सबकी अगर वहाँ पर lambda M not given है, तो उसे हम indirect तरीके से यहाँ पर weak electrolyte की, हमने lambda M not है, वो find कर ली, तो इस तरीके से अगर इनकी values question में generally given है, वो रहती है, तो हमें क्या करना होगा, कि HCL और sodium acetate की तो हमें add कर लेनी है, तो मैंने पूरा आपको describe करने के लिए, हम किस तरीके से वहाँ पर पहुँचे, इसलिए म वहाँ पर NECL की minus कर दोगे, तो आपको वहाँ पर direct cancel मिल जाएगा, sodium acetate का lambda, not है वो मिल जाएगा, limiting molar conductivity उसकी मिल जाएगी, यहाँ आप तो मैंने पूरा समझाने के लिए आपको पूरा एक बार बताया है, otherwise जो भी चीज़े हमें चाहिए होती है, तो उनको तो हमें क्या कर करना है, add करना है, और जो नहीं चाहिए, उसको क्या कर देंगे, उसमें से minus कर देंगे, तो अगर सब्सकी value 100 होती, इसकी 100 होती, और इसकी 50 होती, तो हम क्या करते है, 100 प्लस 100, 200 और उसमें से 50 minus कर देते, तो वहाँ पर हमें answer जो मिलता, वो किसको show करता, वहाँ पर limiting molar conductivity of acetic acid को show करता, तो यह तो हो गया सबसे, जो major application है, जो सबसे हमारा important application है, हो हो गया यहाँ पर, फिर second application इसका क्या हो सकता है, यहाँ पर, second हम यहाँ पर यह पता लगा सकते, क्योंकि जैसे कि मैंने कहा था, कि हम dilution कर रहे हैं, तो dilution की वज़े से interaction forces हो क्या होंगे उनके बीच के, ions की मीच में खतम होते चले जाएंगे, वहाँ पर dissociation है, वो ज़्यादा होगा, तो यहाँ पर हम क्या पता लगा सकते हैं, degree of dissociation है, वो भी पता लगा सकते हैं, degree of dissociation मतलब alpha, alpha हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर find है वो कर सकते हैं, formula हमको याद दखना पड़ेगा, lambda m c, c का के उपट जो molar conductivity है वो यहाँ पर lambda mc के लाएगी और नीचे आ जाएगा lambda m0, आप यह values पुट करके यहाँ पर alpha है वो find कर सकते हो degree of dissociation, यहाँ पर आप लिक दो molar conductivity at concentration c, वादब कोई भी concentration हो सकती है, यहाँ फिर at any concentration और यह हो जाएगा limiting molar conductivity, इन दोनों को divide करते ही हमें क्या मिल जाएगा, वहाँ पर degree of dissociation है वो मिल जाएगा, अब third and last यहाँ पर, क्या यहाँ पर इसका application हो सकता है, तो वो होगा यहाँ पर, आप k है वो find कर सकते हो, k यहाँ पर आप निकाल सकते हो, जो constant है, equilibrium constant है वो find कर सकते हो, formula आप क्या लगा हो जाएगा, यहाँ पर second application हो गया, और इससे हम क्या निकाल सकते है, यहाँ पर equilibrium constant है, वो find कर सकते है, formula हो जाएगा, c alpha square upon 1 minus alpha, इसको तो हम negligible मानते है, तो यहाँ पर हमने क्या रख दिया, c alpha square रख दिया, so alpha find कर लिया, उसके बादने concentrations उसको multiply कर दिया, तो आपको क्या मिल जाएगा, वहाँ पर k है, वो मिल जाएगा, तो इसलिके से हमने यहाँ पर तीन application देखी, कॉल राउच लौ की, जिसके through हम वहाँ पर weak electrolyte का, lambda I am not find कर सकते है, alpha find कर सकते है, और साथी साथ, वहाँ पर k भी equilibrium constant भी हम यहाँ पर क्या कर सकते है, find है, वो कर सकते है, तीनों ही important application है, तीनों ही numerical के form के अदर पूछी जा सकती है, इनके उपर based numerical है, वो आते है, तो आज तो इस वीडियो के अदर हमने discuss किया है, इन सब चीजों के बारे में molar conductivity, limiting molar conductivity, किस तरीके से हम यहाँ पर पहुंचे, molar conductivity को कौन से factors है, वो effect करते है, फिर कॉल राउच लौ जो आगे से important तो यही था क्या, तो यहाँ पर इस तरीके से हमने इस सारा discuss के इस वीडियो के अंदर, अब next वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि इन से related questions है, वो क्या क्या आ सकते हैं, जो भी अभी तक हमने पढ़ा है, conductivity, conductance, या फिर यहाँ पर molar conductivity के उपर based question, कॉल राउच लौ के उप करेंगे, थैंक यू